हाँ, सभी तैयार? तीन, दो, एक, स्टार्ट। स्कूल के मैदान में वार्षिक कार्यक्रमों की चहल पहल दिख रही थी विराम। विभिन्न कक्षाओं की टीमें जमकर पूर्वाभ्यास में जुटी थीं। सब में जज़्बा था अपनी अपनी टीम को शिखर पर ले जाने का, जोश था अपनी अपनी टीम का नाम रोशन करने का विराम। पर यही जोश अचानक होश खोने लगा विराम। ये क्या विस्मयादिबोधक चिन्ह। सद्भावनापूर्ण माहौल में दो टीमें बेहद कटुतापूर्ण तरीके से बहस करने लगीं और धीरे धीरे पूरा माहौल कलुषित होने लगा विराम। माजरा यह था कि दो टीमें अपनी अपनी सीमाओं का कुछ हद तक अतिक्रमण कर बैठी थीं, जिसका परिणाम यह हुआ कि इधर की गेंद उधर और उधर के खिलाड़ी इधर होने लगे विराम। महज इस बात पर पूरा परिसर में पूरा विद्यालय ही जुट गया विराम। उस समय तो किसी तरह दोनों टीमों को समझा बुझाकर शांत कर दिया गया, पर स्थायी और टिकाऊ समाधान शायद यह नहीं था विराम। इसीलिए अनुभवी प्राचार्य महोदया ने अगले दिन ही एक आदेश जारी करके विभिन्न खेलों और कक्षाओं के मध्य मैदान का न्यायसंगत वितरण कर दिया विराम। बस वह दिन था और आज का दिन है विराम। तकरार तो दूर, टीमों के बीच इतना प्यार और खुलापन है कि उसकी मिसाल प्राचार्य महोदया द्वारा आज तक दी जाती है विराम पैरा। अच्छी बाड़ें अच्छे पड़ोसी बनाती हैं। निश्चित रूप से यह बात स्वीकारने में संकोच नहीं किया जाना चाहिए विराम। चाहे वह घरेलू नोक झोंक हो या मोहल्ले की तू तू मैं मैं या फिर अंतरराष्ट्रीय स्तर पर संसाधन वितरण संबंधी विवाद विराम। अच्छी बाड़ें हमेशा पड़ोसियों से बेहतर संबंध बनाने की दिशा में बड़ी भूमिका निभाती हैं विराम।
सभ्यता के विकास के ऐतिहासिक क्रम में सीमा रेखाओं की भूमिका सदा अग्रणी रही है विराम पैरा। यदि हम कुछ क्षणों के लिए इन कृत्रिम एवं मानव निर्मित सीमाओं से परे जाकर सोचें तो हम एहसास करेंगे कि इन बाड़ों ने पड़ोसियों के अच्छे संबंधों पर किस हद तक प्रतिकूल प्रभाव डाला है विराम। सच पूछिए तो अक्सर बाड़ें पड़ोसियों के सौहार्दपूर्ण प्रेम के मध्य बाधा बनकर खड़ी हो जाती हैं विराम। यदि एक मनुष्य भारत में पैदा हुआ है और वह मानसरोवर जाना चाहे तो पासपोर्ट वीज़ा की बाधाएँ क्यों प्रश्नवाचक चिन्ह। बाड़ के एक ओर खनिज पदार्थों और फ़सलों का आधिक्य हो तो दूसरी ओर के मानव रोटी पानी और संसाधनों की कमी से बिलबिला रहे हों प्रश्नवाचक चिन्ह। एक ओर पड़ोसी के पास नहाने और बिखेरने के लिए पानी है, दूसरा पड़ोसी पीने तक के लिए पानी की कमी से जूझ रहा है विराम। हमें नहीं भूलना चाहिए कि संस्कृति और जीवन कुछ कृत्रिम बाड़ों में संकुचित होकर नहीं सिमट सकते विराम। कुछ मूल्य इन सरहदों से परे हैं और मानव जीवन को रोचक और जीवंत बनाते हैं विराम पैरा। हमारी संस्कृति तो अतिथि देवो भव का उद्घोष करती है विराम। तेरा सो मेरा का दर्शन आत्मसात करने वाली यह संस्कृति कई महात्माओं के आदर्शों के रूप में मुखरित होती रही है विराम। गांधी जी ने हिदायत देते हुए कहा कि अपने घरों के दरवाजे बंद रखो ताकि वे सुरक्षित रहें, पर उनकी खिड़कियाँ खुली रहने दो ताकि बाहर की खुली और स्वच्छंद हवा भीतर आकर तुम्हें बाहरी जगत से परिचित करा सके। संपूर्ण विराम।